गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे क्लास सेवंथ का दो चैटर 12 है उसकी एक्सरसाइज हमारे पास 12.3 क्या दिया देखोंच में? ग्वेस्चन नमबर वन ग्वेस्चन नमबर वन में दिया है इफ M इक्वल टू टू find the value of M-2, 3M-5, 9-5M, 3M-2, M-7 इनकी value find out करने है अपने और M की value 2 put करनी है क्या क्वेस्चन ने देखो if M equal to 2, M-2 की value निकालनी है M-2 means M की value 2 put करेंगे तो 2-2, 0 सेकिंड पार्ट है 3M-5, 3M कमीन यहाँ पर 3 into 5 है तो 3 into 2, M की value कितनी है? 2 है, तो 2 put करें, 3, 2, 6, minus 5, तो 1 answer आ गया ऐसी थार्ड पार्ट है हमारे पास 9-5M, 9-5 into 2, M की value 2 put करनी है क्वेस्चन में दिया गया है, हमारे पास दो के यहाँ पर यह तो 5 to the 10, 9-10 क्या बनेगा? minus 1, क्योंकि यह smaller है, यह greater हो जाएगा तो minus का number बड़ा है, तो minus आ रहा है 3M square minus 2M minus 7 में, 3 into 2 square, क्योंकि M की value 2 है यहाँ पर भी M की value 2 put करनी है, 7 2, 2s are 4, 4, 3s are 12, इसको 2 को 2 time note करेंगे 2, 2s are 4, minus minus वलेड़े करेंगे, 7, 4, minus 11 हो गया तो 12, minus 11, 1 आ गया ऐसे ही 5 by 2 M plus 4 है, इसमें पता नहीं चल रहा है यहाँ पर देखो देहां से, यह plus है, minus है तो मैंने दोनों तरफ से कर दिया इसको plus लगा की भी कर दिया और minus से भी कर दिया 5 by 2 M plus 4, अगर में plus लेते हैं 5 by 2 M की value 2 है, 2 से 2 कटेगा 5 plus 4, 9 answer आ गया और 5 M by 2, अगर minus होता यहाँ तो 5 M by 2 को मतलब हमारे पास M की value 2 से 2 कट जाता है 5 minus 4, तो answer आ गया ऐसे हमारे पास second question है if P equal to minus 2 है, तो find the value of the numbers हमारे पास जो algebraic expression दिये गए, उनकी आपने value find out करनी है यह देखो find the, if the P is equal to minus 2, find the value of the that number, इनकी value रिकाडनी है आपने, same question है, जैसे मैंने भी किया है 4P plus 7 4P की value minus 2 है, तो यहाँ पर आपने minus 2 put करना है 4, 2 जा 8, minus को होगे, plus का 7 तो minus 1 बज़े होगी, minus के 8 है और plus के 7 है, ऐसी आपके पास second part दिया है यह करना है, अपने, third part देखो minus 2P cube minus 3P square plus 4P plus 7 P की value minus 2 cube minus 2 square minus 2P की value, as it is minus 2, 2 की power 3 है तो 2, 2, 2, minus के नोट करना है यहाँ पर 2 की power 2 है, तो यहाँ पर 2 into 2, यह single है 2 to the 4, 4 to the 8, 8 to the 16 यहाँ पर 3 to the 6, 6 to the 12 4 to the 8, plus 7 plus minus, minus minus, minus को minus multiply करेंगे plus, फिर दॉबार minus से करेंगे तो minus minus को minus से multiply करेंगे plus, plus को minus से करेंगे minus, फिर minus को दॉबार plus minus से करेंगे तो plus आजाए गयी इनको 12 of minus 20 हो जाएगा, 16 plus 7 23, 23 मैं से आपने 20 माईर्स करने तो 3 आ जाए इन, question no 3 कार्ड आपके पास सेम है जैसे यह क्वेशन आई है यह सेम है इसको करने की जरूरत नहीं आपने अपने कोपी में करना चाहे तो कर सकते हो लेकिन मैंने पीडियाप में नहीं किया आपने खुद करने है ठीक है करने कार्दैंना यहाँ है माइनस टू माइनस टू का स्केर 2 तू टू कियो के है क्योंगी कि कि वैलू कितनी है तू और बी की वैलू कितनी है माइनस टू तो नो वाला और बी की जो वैली माइनस टू का स्कूर्ण तो टूज़ा 4, माइनस, माइनस 2 का स्क्वेर, प्लस 4 हो जाएगा, तो 4 से 4 कट जाता है, रिजल्ट आएगा, 0, अब देखो हमारे पास question number 5, यह same है, 4 की तरह ही है, same, आपने खुद करना है, question number 5 उपने copy में, same question, जैसे हाँ पर A और B की value, तो यहाँ पर भी A और B की value है, तो और X की value 2 पुट करनी है, question number 6 में, simplify करना है, पहले फिर इसमें X की value 2 पुट करनी है, जैसे, simplify the expression and find the value of the X is equal to 2, if X is equal to 2, X की value 2 है, पहले simplify करेंगे, X plus 7 plus 4, X minus 5, यह bracket के अंदर है, इसको multiply करेंगे 4 से, X plus 7, as it is रहेगा, 4X, 4, 5, 20, और X और 4X, दोनों को add करोगे, 5X, 20 माइनस का है, और plus के 7 है, तो माइनस 13, लेकिन X की value क्या पुट करनी है, आपने इसके अंदर X equal to 2, 2 पुट करना है, यहाँ पर लिख भी सकते हो, X equal to 2, तो X की value 2 पुट करना है, 5, 2s are 10, माइनस 13, तो answer कितना आएगा, माइनस 3, ऐसे second part करोगे, 3 into X, 3X, 3, 2s are 6, 5X, और 7, as it is, 3X 6, minus 7, minus 1, लेकिन हमने X की value कितने पुट करनी है, जो question में दिया है, X is equal to 2, तो X की जाएके 2 पुट करेंगे, आप जहाँ पर 8, 2s are 16, minus 1, 15 अंसर आ गया, ठीक है, इसको simplify करेंगे, 6X plus 5, X minus 2, 5X, 5, 2s are 10, 6 plus 5, 11, X minus 10, X की value यहाँ पर आपने क्या पुट करनी है, 2, 11, X का में निग 11, इंटो 2 है, 11, तो 22, minus 10 करोगे तो 12, अंसर आ जाएगा, 4th part आपने कुट करना है, ठीक है, यह मैंने आपको करवा लिए, ऐसे 7th question भी आपका same, ऐसे ही है, इसको आपने simplify करना है, expression को, और फिर value पुट करनी है, इसमें हमारे बास 3 value दी गई है, X की value भी दी गई है, A की value भी दी गई है, और B की value भी दी गई है, जिस part में X की जुरूरत होगे, हमने X पुट करना है, जिसमें A की जुरूरत होगे, A पुट करना है, जिसमें B की जुरूरत होगे, आपने B पुट करना है, जैसे first part है, 3X minus 5 minus X plus 9, 3X में से 1X चला गया, तो कितना माइनस 5 प्लस 9 प्लस के 4 बनेगा यह प्लस के 9 है माइनस के 5 तो 4 बनेगा लेकिन X की वैल्यू कितनी है यहाँ पर 3 तो यहाँ पर 3 पुट करेंगे 2 इंटू 3 प्लस 4 3 तू जा 6 प्लस 4 10 आगा ऐसी सेकिंड पार्ट में हमने X 8 X माइनस का है 4 X प्लस का है तो क्या बनेगा यहाँ पर माइनस 4 X और 4 और 2 6 हो गया X की वैल्यू 3 पुट करनी है जो क्वेशन में दी गई है 4 3 तो 12 हो माइनस का 12 हो गया प्लस का 6 हो गया तो माइनस 6 हो आगा ऐसी आपने इसका 3rd पार्ट करना है और 4th पार्ट करना है और B की फॉर्म में है इसमें A की वैल्यू पुट करने इसमें B की वैल्यू पुट करने सिंप्लिफाई करने question number 8 if Z equal to 10 find the value of the Z cube minus 3 into Z minus 10 इसको simplify करेंगे पहले Z की वैल्यू 10 पुट करनी है Z cube minus 3 Z 3 Z minus 10 पुट कर सकते हो जैसे यहाँ पर Z की वैल्यू कितनी है 10 यहाँ पर 10 पुट करेंगे Z की वैल्यू 10 cube minus 3 10 minus 10 Z की वैल्यू हमने 10 पुट कर दी है 10 minus 10 0 0 किसी नमबर से multiply करोगे 0 यह 1000 अटाज़ इस इंसरास आज़े second part इसका बेको second part में क्या देख P की वैल्यू minus 10 पुट करनी है आपने इस equation में minus 10 square minus 2 into 10 minus 10 minus 100 10 to 20 plus का बनेगा 10 10 जा 100 हो जाता है 100 बे से 100 कैंसल हो जाता है तो 20 इंसरा आगे अब what should be the value of that X को पुट कर आपने वैल्यू पुट करनी X की वैल्यू पुट करनी है 2X square plus X plus minus A is equal to 5 यह 5 के एक्वल है और when X equal to 0 पुट करो जाएं 2X square plus X minus A equal to 5 X की वैल्यू 0 यहाँ पर भी 0 X की वैल्यू 5 यह 0 बन जाएगा यह भी 0 बन जाएगा minus A equal to 5 तो A की वैल्यू minus 5 आजाएगी अगला भी आपने question number 10 simplify करना है question को आपने समझना है A की वैल्यू 5 है B की वैल्यू minus 3 है statement को 2A square 2AB plus 3 minus AB 2AB और minus AB उल्ली AB बचेगा और यहाँ से A की वैल्यू और B की वैल्यू आपने आप उट करके question को solve करना है I hope कि आप सभी कोई question clear हो चुक्पे होंगे आपने question number 10 तक सभी question मैंने आपको समझा दिया है और आपने फियर गोपी में करने है और जैसे आप इसको कर लोगे तो आपने मेरे पास जो है WhatsApp कर देने है ओके thank you बटा